विकल्प बहुत मिलेंगे राह भटकने के लिए, लेकिन संकल्प एक ही काफ़ी है मंजिल को पाने के लिए। जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद कंपटीशन Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप अपनी निरंतरता इसी प्रकार बनाए हुए हैं। बहुत सारे छात्रों ने पिछले वीडियो का आंसर बहुत ही सही दिया है। ठीक है, हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल। भारतीय भूगोल का आज का टॉपिक है कृषि से रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं आपका पिछली परीक्षाओं में, उन प्रश्नों को आज हम करेंगे। ज़्यादा समय ना लेते हुए इस प्रश्न सत्र को प्रारंभ करते हैं। आइए छात्रों, हमारा विषय है भारतीय भूगोल। भारत में कृषि से रिलेटेड प्रश्न आज हम इसमें देखने वाले हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा पहला, भारत में एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स कृषि पारिस्थितिकीय क्षेत्र की कुल संख्या है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, बीस। याद रखिएगा आपका मृदा सर्वेक्षण और भूमि उपयोग ब्यूरो नागपुर द्वारा कृषि पारिस्थितिकीय क्षेत्र को आपका कितने भागों में बांटा है? बीस भागों में, बीस क्षेत्रों में बांटा है। ठीक है, ये आपका जलवायु के आधार पर है, उच्चावच के आधार पर है, वहाँ के ताप, नमी, ये सब सारे तथ्यों के आधार पर किया जाता है, इसमें इसे विभाजित किया जाता है। जैसे कि समझें एक प्रकार से, मान के चलिए हिमालय वाला क्षेत्र है, हिमालय वाले क्षेत्र में आप धान का बुआई तो कर नहीं सकते, ठीक है, धान नहीं बो सकते वहाँ पर, ठीक, हमारे छत्तीसगढ़ में इसी का उपयोग किया जाता है, धान का बुआई कर नहीं सकते वहाँ। तो वैसे ही आपका पर्टिकुलर सेगमेंट वाइज बीस क्षेत्रों में इसे बांटा गया है। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा दूसरा, कूट पे आधारित प्रश्न है, याद रखिएगा। इस प्रकार के भी प्रश्न आजकल वन डे एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, तो हमें सारे तथ्यों को याद करना अनिवार्य है। ठीक है, तो आइए देखें इसे कैसे डील करेंगे। कथन है, भारत को बीस कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। याद रखिएगा छात्रों, अभी हमने बीस पारिस्थितिकीय क्षेत्रों में बांटा था, यहाँ क्या लिखा हुआ है, कृषि जलवायु क्षेत्र। <clears throat> याद रखिएगा, योजना आयोग द्वारा नाइनटीन एटी नाइन में आपका पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र में भारत को विभाजित किया था। योजना आयोग जो अभी नीति आयोग बन गया है दो हज़ार पंद्रह से, ठीक है, तो ये कथन क्या होगा, गलत होगा। ठीक है, भारत को पंद्रह कृषि पारिस्थितिकी प्रदेशों में बांटा गया है, ये भी बिल्कुल गलत होगा। ठीक है, कितना बताया मैंने पहले, बीस पारिस्थितिकी क्षेत्रों में बांटा गया। ठीक है, उसके बाद बोलता है कारण जो है आपका, कारण दूसरा और कारण तीसरा, पश्चिमी हिमालय शीत शुष्क पारिस्थितिकीय प्रदेश का कवरेज क्षेत्र पश्चिमी हिमालय प्रदेश के कवरेज क्षेत्र से ज़्यादा है। याद रखिएगा, ये जो दिखाई दे रहा है आपको शीत शुष्क पारिस्थितिकीय प्रदेश, ये जो है आपका कुछ भागों में ही आपका फैला हुआ है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में, ठीक है। डिटेलिंग में अगर जाएंगे, डिटेलिंग आप पढ़ेंगे तो इसे बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। तो ये भी क्या होगा, गलत होगा। ऑप्शन देखें आइए, कथन एक, दो एवं तीन सभी गलत है। कथन कारण लिखना था, चलो कोई बात नहीं, तो क्या होगा, सभी गलत होंगे, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इन तथ्यों को हमें दिमाग में रखना भी अनिवार्य है, ठीक है। इसकी डिटेलिंग भी बहुत अच्छी तरह से पढ़िए। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न सत्र को प्रश्न सत्र की तरह करते हैं। प्रश्न नंबर तीन है हमारा, देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना वर्ष हुई थी, किस वर्ष हुई थी? ओके ठीक, याद रखिएगा 1960 में हुई। पंडित जवाहर, वहाँ तत्कालीन प्रधानमंत्री, हमारे पूर्व प्रधानमंत्री, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय के नाम से आपका उत्तर प्रदेश में इस, मतलब पतन नगर में स्टार्ट किया था, ठीक है। लेकिन अभी वर्तमान में इस जो विश्वविद्यालय का नाम है आपका गोविंद, गोविंद वल्लभ पंत विश्वविद्यालय इसका नाम है। तो इस प्रकार से याद रखना। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है? देखो मिश्रित खेती जिन जिन छात्रों ने पढ़ा होगा उसका आंसर लगा लिए होंगे, ठीक है। नकदी और खाद्य दोनों सस्यों के साथ साथ खेती करना, ओके। दो या दो से अधिक सस्यों के एक ही खेत में उगाना, ओके। पशुपालन एवं सस्य उत्पादन एक साथ करना ही मिश्रित खेती कहलाती है, ठीक है। वीडियो रोक के भी आंसर लगाया करो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और चेक किया करो, आकलित किया करो अपने आप को कि हम सही लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। और भूगोल का अभी तक के लगभग बहुत सारा पोर्शन कवर हो गया है, तो जो जो छात्र अगर पहली बार देख रहा होगा तो एक बार भारतीय भूगोल को कंप्लीट अच्छी तरह से पढ़ के इन सभी प्रश्नों को लगाएगा तो उसका जो मतलब प्रिपरेशन होगा वो बेहतर से बेहतर हो जाएगा, ठीक है। तो आइए बहरहाल प्रश्न की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, निम्न राज्यों में खालिस्तान को छोड़कर सभी में कृषि भूमि का प्रतिशत काफ़ी अधिक है। देखें भाई, ए पंजाब है, हरियाणा है, पंजाब हरियाणा खेती के लिए बहुत प्रसिद्ध है। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में तो लघु कृषि सबसे ज़्यादा, ठीक है, ओके। सिक्किम, इसका आंसर क्या होगा? सिक्किम होगा, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा एक जैविक राज्य है, ठीक है, जैविक कृषि की यहाँ प्रधानता है, बिल्कुल भी यहाँ उर्वरक का कार्य, उर्वरक का उपयोग नहीं किया जाता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक छः है हमारा, निम्न फसलों में से कौन सी वाणिज्यिक फसल है? देखिए जो बच्चा जानता होगा बिल्कुल लगा सकता है, कपास जो है वो वाणिज्यिक फसल के अंतर्गत आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये यहाँ दिखाई दे रहा है, मैं क्या बोला, यहाँ ज्वार और आपका मक्का, ये दोनों जो है आपका खरीफ के फसल के अंतर्गत आता है, और गेहूं जो है आपका किस में आता है, गेहूँ जो आता है आपका रबी की फसल के अंतर्गत आता है, इस प्रकार याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, भारत सरकार कितने फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित कर, करती है? याद रखना है 24 जो आपका फसल है उसके लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य का आपका रखा है उसने प्रावधान। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ है हमारा, भारत में पैदा की जाने वाली निम्नलिखित में से रबी काल की फसल कौन सा है? देखो अभी बताया था मैं, रबी मतलब क्या है, अक्टूबर नवंबर में होगा, ठीक है। तो आपका चना क्या होगा, आपका रबी की फसल। चावल खरीफ रहता है, कपास खरीफ रहता है, सोयाबीन जो है वो खरीफ के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, कृषि भारत की आत्मा है, यह कथन किसने कहा है? महात्मा गांधी जी ने कहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से 2016 के लिए F R F A O द्वारा प्रकाशित आंकड़ों के अनुसार गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? दो हज़ार चौरा, सॉरी, उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 2016 एवं वर्तमान में भी जो है गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा? चीन है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। एक बहुत बड़ी कृषि भूमि पर जैविक कृषि पद्धति अपनाकर कौन सा राज्य भारत का पह, पहला पूरी तरह जैविक राज्य बन गया है? कई बार बता चुका हूँ, अभी तक के बच्चे आंसर लगा चुके होंगे इसका, सिक्किम होगा इसका आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और आपका जैविक शहर अगरतला, त्रिपुरा की राजधानी, ठीक है। दूसरा जो है आपका मिजोरम जैविक राज्य दूसरा है वो, ठीक। तो वर्तमान में निम्नांकित में से किस स्रोत से देश में सर्वाधिक सिंचाई की जाती है? ठीक है, तो याद रखना है नलकूप से, नलकूप से सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सदाबहार क्रांति भारत के कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रयोग में लाई गई किसके द्वारा? इस प्रकार से ये प्रश्न है। तो याद रखना है सदाबहार क्रांति से आशा है हरित क्रांति से आपका 1966 में एम एस स्वामीनाथन द्वारा पहला वीडियो देखा होगा जिसने तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान आपका भारत के हरित क्रांति के जनक हैं, ठीक है। यहाँ दिखाई दे रहा है नॉर्मन बोरलॉग, ठीक है। नॉर्मन बोरलॉग जो है वो आपका विश्व में हरित क्रांति के जनक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है? भी बताया, नॉर्मन ई बोरलॉग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक सोलह है हमारा, हरित क्रांति से किस भारतीय प्रधानमंत्री का नाम जोड़ा जाता है? का नाम होगा यहाँ पर, क्या होगा? का नाम, ठीक है। तो याद रखिएगा स्वर्गीय इंदिरा गांधी के समय से यह मतलब इनका नाम जोड़ा जाता है, क्षमा चाहूँगा। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक सत्रह है, ये भी देखो कूट पे आधारित प्रश्न है, आइए इसे इस प्रकार बनाते हैं। भारत में हरित क्रांति के फलस्वरूप खाद्यान्नों के उत्पादन में वृद्धि हुई, बिल्कुल ठीक है। उच्च किस्म की जो है बीज का उपयोग किया जाता था, सॉरी उच्च किस्म का जो बीज है उसको उसका प्रयोग किया गया और उत्पादन में बहुत, खाद्यान्न उत्पादन में बहुत वृद्धि हुई। आइए आगे बढ़ते हैं। कारण है भारत में हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप क्षेत्रीय असमानताओं में वृद्धि हुई, ये भी सही है। क्षेत्रीय असमानताओं में वृद्धि होगी ही, ठीक है, आपका कंपटीशन बढ़ेगा तो, ठीक, तो दोनों सही है। आइए देखें, ए और आर दोनों सही है, ये सही है, और किसी में दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ठीक, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, बिल्कुल सही व्याख्या नहीं करता, एक प्रकार से निगेटिव व्याख्या कर रहा है, तो इस प्रकार से इसे आंसर लिया जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक अट्ठारह हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? याद रखिएगा मत्स्य मत्स्य पालन जो है आपका नीली क्रांति से संबंधित है। आइए आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ओके ठीक है, सुनहरी क्रांति लिखा है, संबंधित है, ठीक, सुनहरी उद्यान के लिए बिल्कुल सही है, श्वेत दूध के लिए बिल्कुल सही है, नीली अभी बताया था मत्स्य के लिए, ठीक है, यही गलत होगा, ठीक है, कुक्कुट पालन नहीं होता, ठीक, हरित क्रांति कृषि के लिए बिल्कुल सही है, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? सी आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आइए। माही सुगंधा किस फसल की प्रजाति है? तो यहाँ होगा आंसर इसका धान। धान की एक आपका क्या है, प्रजाति है, ठीक है, इस प्रकार से आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, आइए। इस प्रकार से धान की प्रजाति लिखाई हुई है, आप देख सकते हैं, ठीक है, आकाशी, अंबिका, दीप्ति, गजपति, ये सब जो है आपका धान की प्रजाति के अंतर्गत आते हैं। आगे बढ़ते हैं। पूसा, सिंधु, गंगा, ये जो है आपका किसकी प्रजाति है? गेहूं की प्रजाति है, ठीक है। इसी प्रकार से याद रखना है, प्रजाति को याद रखना अनिवार्य है हमें, ठीक है। अपने अपने क्षेत्र का अगर क्षेत्रीय आप परीक्षा दे रहे हैं, वनडे एग्जाम दे रहे हैं, तो ये सब सारी चीज़ें याद होना जरूरी है, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? ठीक है, याद रखना है इसको। ओके, मसूर, अलसी और आपका सरसों, सोयाबीन बताया, सोयाबीन क्या है आपका खरीफ की फसल है, बाकी सब जो है रबी की फसल है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 23 है, भारत में किस राज्य में कपास का औसतन उत्पादन सर्वाधिक है? आंध्र प्रदेश, याद रखिएगा, दिख रहा होगा यहाँ, ठीक है, ये रहा आंध्र प्रदेश, यहाँ थोड़ा खसक गया है, थोड़ा सा मेजर मतलब साथ देंगे, ठीक, आगे बढ़ते हैं। आइए प्रश्न क्रमांक 24 है हमारा, कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है भाई करते हैं। कथन ए है हमारा, चीनी उद्योग दक्षिण भारत में अधिक विकसित है, बिल्कुल सही, दक्षिण भारत में चीनी गन्ने का खेती बहुत होता है, ठीक है। गन्ने की प्रति हेक्टेयर पैदावार तथा गन्ने के रस की मात्रा दक्षिणी राज्यों में अधिक होती है, बिल्कुल सही है इसका आंसर, ये भी सही है। दक्षिण भारत गन्ने के उत्पादन के लिए बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। आइए प्रतिकूल अवस्था होती है, मिट्टी और जलवायु इन सब इन सब पर आधारित होता है किसी भी प्रकार की फसल का उत्पादन। तो यहाँ देखते हैं आइए, तो दोनों सही है, ए तथा आर दोनों सही हैं और ए का सही स्पष्टीकरण आर है, बिल्कुल सही है, यही होगा इसका आंसर। ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है, इन तथ्यों को याद रखना अनिवार्य है। प्रश्न अभी आने वाली परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य हैं ये सब। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक 25 है, भारत में सोयाबीन का अग्रणी उत्पादन कौन सा राज्य है? याद रखिएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश जो है आपका सोयाबीन के उत्पादन के लिए बहुत ही, मतलब सोयाबीन के उत्पादन में अग्रणी है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया हमारा आज का 25 प्रश्न। पिछली कक्षाओं में पूछा गया प्रश्न लेके आता हूँ आपके सामने। आइए, ये रहा आपका पिछली कक्षाओं में पूछा गया प्रश्न। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका उत्तर है, जैसे कि दिखाई दे रहा है आपका शिव समुद्रम किसमें है? कावेरी नदी में। नागार्जुन सागर किसमें दिख रहा है आपको? कृष्णा नदी में, बता चुका हूँ। जायकवाड़ी किसमें है आपका? गोदावरी नदी में, महाराष्ट्र में है। ठीक है, ये आपका भागीरथी टिहरी। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका आंसर हुआ। पिछली कक्षा का आंसर अभी दे दिया मैं। अब जो है, जो आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है, तो आइए, ये रहा प्रश्न, विभिन्न क्रांति एवं उससे संबंधित क्षेत्र। ठीक है, ओहो, आज का प्रश्न इसमें नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये स्क्रीनशॉट ये आपके लिए तथ्य है जो आप याद कर सकते हैं। ठीक है, क्षमा चाहूँगा आज का प्रश्न मैं आप लोगों को नहीं दे पा रहा हूँ, अगली कक्षा में आज का प्रश्न जो है आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है, आशा करता हूँ आप इसका स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे और ये भी जो है आपका इंग्लिश मीडियम वाले इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, तो इसी के साथ छात्रों मैं इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।